नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अतुल और ये है fireboltt talk 2 smartwatch जो हाल ही में लॉन्च हुई है अमेजोन पे और आपको मिलती है 2499 में। तो प्राइस इसकी काफी अच्छी है क्योंकि ये एक ब्लूटूथ कॉलिंग वॉच है। बात करते हैं इसके मेन स्पेक्स की, तो इसमें है 1.28 इंच का full touch display, calling feature, voice assistant, metal case, SpO2, heart rate monitoring, 60+ sports mode है, IP68 waterproof. इसके अलावा है remote camera, music control, multiple watch faces, sleep monitor, inbuilt games, weather updates, smart notification और ब्रीदिंग वर्कआउट। तो हम करने वाले हैं इसका फुल सेटअप। हम देखेंगे स्टार्टिंग से लेकर एंड तक आपको किस तरीके से इसका सेटअप करना है, कौन कौन से फीचर्स और सेटिंग्स आपको मिल जाते हैं इस वॉच में और इसके ऐप में। लेकिन सबसे पहले हम करेंगे इसकी Unboxing, देखेंगे बॉक्स के अंदर आपको कौन कौन सी चीजें मिलती है। तो ये है वो चीजें जो आपको मिलती है इस बॉक्स के अंदर, यूजर मैनुअल और ये है वारंटी कार्ड। वारंटी को कैसे एक्टिवेट करना है यहाँ पे दिया गया है और इसके ऊपर मैंने एक वीडियो भी बनाया है, आप उस वीडियो को देख सकते हो, लिंक आपको नीचे मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में। यह है बुक माई शो का वाउचर, फायरबोल्ट प्ले ऐप का मेंबरशिप वाउचर और गाना प्लस सब्सक्रिप्शन 3 महीने के लिए। अगर आपको इन वाउचर को रिडीम करना हुआ तो आपको सबसे पहले इस वॉच का रिव्यू देना पड़ेगा अमेजोन पे और आपको उसके स्क्रीनशॉट सेंड करनी पड़ेगी फायरबोल्ट को। उसके बाद आपको इनका कूपन मिलेगा और आप उसके बाद इसे रिडीम कर सकते हो। बात करते हैं अब बैटरी और चार्जिंग की। तो आपको चार्जिंग करने के लिए इसे इस तरीके से अटैच करना है। ये है मैग्नेटिक चार्जर, इस तरीके से ये अटैच हो जाता है और आपको इसे 5 वोल्ट 10 वोल्ट के चार्जिंग अडाप्टर से चार्ज करना है। जितना स्लो चार्जर आप यूज करोगे उतना बेहतर होता है स्मार्ट वॉच के बैटरी लाइफ के लिए लॉन्ग टर्म में। चार्जिंग करने के लिए आपको लगेंगे 2 घंटे और आपको मिलेगा 8 दिन का बैटरी बैकअप। लेकिन अगर आप कॉलिंग का यूज ज्यादा करते हो तो आपको मिलेगा 2 दिन का बैटरी बैकअप। और जब भी आप इसे पहली बार यूज करोगे तो आपको यूज करने से पहले इसे फुल चार्ज करना है, उसके बाद ही आपको इसे यूज करना है। बात करते हैं इसके Physical Overview की, तो इसमें आपको मिलेंगी 2 बटन्स, मेटालिक बटन्स है और जो पूरी बॉडी है वो भी मेटालिक है। काफी अच्छी बिल्ड क्वालिटी है, सॉलिड है। तो प्राइस पॉइंट के हिसाब से बिल्ड क्वालिटी काफी बढ़िया है। स्ट्रैप जो है वो भी काफी अच्छी क्वालिटी के है, परफेक्ट विड्थ और इसकी जो थिकनेस है वो भी काफी बढ़िया है। और यहाँ पे दिया गया है मेटालिक बकल और एक स्ट्रैप होल्डर।
बैक की बात करते तो यहाँ पे दो सेंसर्स है, HR और SpO2। जो स्ट्रैप्स है आप उन्हें रिमूव भी कर सकते हो। तो आपको इस पिन को नीचे की ओर खींचना है और ऐसे रिमूव करना है। इंसर्ट करने के लिए नीचे की पिन में आपको अलाइन करना है, नीचे की पिन को होल में, और फिर ऊपर के पिन को आपको खींचना है नीचे की ओर और फिर ऊपर के होल में अलाइन करना है। इस तरीके से आप इसे इंसर्ट कर सकते हो। तो हम करेंगे इसे स्विच ऑन। स्विच ऑन करने के लिए आपको इस ऊपर वाले बटन पे लॉन्ग प्रेस करना है। जब लोगो आपको शो करेगा तब आपको उंगली रिलीज कर देनी है। तो वॉच अभी स्विच ऑन हो चुकी है। अब हम करेंगे इसे पेयर अपने स्मार्टफोन के साथ। इस स्मार्ट वॉच को आपके फोन के साथ पेयर करने के लिए आपको अपने फोन में प्ले स्टोर में जाकर इस ऐप को डाउनलोड करना है जिसका नाम है दा फिट। दा फिट इस ऐप को डाउनलोड कीजिए। इसके बाद आपको इसे ओपन करना है। आपका जेंडर, बर्थडे, डेट, मंथ और ईयर आपको यहाँ से एडजस्ट करनी है। इसके बाद आपकी हाइट और आपका वेट और फिर करिए टिक पे टैप, अलाउ कीजिए। इसके बाद आपको जो मिडल वाला टैब है, डिवाइस का टैब, उस पर टैप करना है। ऐड डिवाइस, इस पर टैप कीजिए। While using the app allow कीजिए। ब्लूटूथ ऑन होगा, आपको वेट करना है। कभी कभी ज़्यादा टाइम लगता है, आपकी वॉच स्विच ऑन होनी चाहिए। अगर 1 मिनट वेट करने के बाद भी वॉच यहाँ पे शो नहीं कर रही है तो बैक जाइए, वापस कीजिए ऐड डिवाइस पे टैप। अब यहाँ पे शो कर रही है वॉच, आप देख सकते हो। जो वॉच है आपकी वो है फायरबोल्ट BSW042। इस पे टैप करना है आपको और यहाँ पे जब बैटरी परसेंट शो करेगा तब आपकी वॉच पेयर हो जाएगी। आपको वेट करना है। तो वॉच पेयर हो चुकी है, आप देख सकते हो। अगर आपको आपके वॉच में कॉलिंग का यूज नहीं करना है तो आपको जाना है ब्लूटूथ की सेटिंग्स में, लॉन्ग टैप कीजिए और जो वॉच का नाम है उस पर टैप कीजिए। अब जो वॉच है अनपेयर हो जाएगी, मतलब कि कॉलिंग का जो फीचर है वो काम नहीं करेगा आपकी वॉच में। हालांकि रिमाइंडर आएगा, कॉल की नोटिफिकेशन आएगी, लेकिन कॉल को आप अटेंड नहीं कर पाओगे। लेकिन अगर आपको करना हुआ कॉल के फीचर को यूज तो वापस सेम करिए, लॉन्ग टैप करिए और जो वॉच का नाम है उस पर टैप कीजिए। अब जो वॉच है वो पेयर हो जाएगी और आप इसे कॉलिंग के लिए भी अब यूज कर पाओगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं वॉच फेसेस के बारे में, किस तरीके से आपको वॉच फेस को डाउनलोड करके उन्हें अप्लाई करना है। आपको इस पर टैप करना है, आपको मिलेंगे यहाँ पे बाय डिफॉल्ट 5 वॉच फेस। आप जिस पर टैप करोगे वो वॉच फेस यहाँ पे अप्लाई हो जाएगा। जैसे कि अब ये अप्लाइड है, लेकिन अगर मैं इस पर टैप करूंगा तो ये अप्लाई हो जाएगा, आप देख सकते हो। इसके अलावा अगर आपको डाउनलोड करने हुए किसी वॉच फेस को तो आपको मोर वॉच फेस पे टैप करना है आपको यहाँ पे मिलेंगे 120 जितने वॉच फेसेस। आपको जिसे डाउनलोड करना है आपको उस पर टैप करना है। मैं चाहता हूँ मैं ऐसा कोई वॉच फेस अप्लाई करूँ जिस पे बैटरी परसेंट शो करे, तो इसमें आपको 4 से 5 ऐसे वॉच फेस मिलेंगे जिसमें बैटरी परसेंट शो करता है। तो हम ऐसा ही कोई वॉच फेस डाउनलोड करेंगे। तो ये है कुछ वॉच फेसेस जिसमें बैटरी लेवल शो करता है, तो आप उस पर टैप करिए, डाउनलोड कीजिए। तो आप इस तरीके से किसी भी वॉच फेस को डाउनलोड करके अप्लाई कर सकते हो। आप यहाँ पे देख सकते हो अप्लाई हो चुका है। अब अगर आपको अपनी खुद की कोई भी फोटो सेट करनी हुई तो आप वो भी कर सकते हो। आपको वॉच फेस 3 के सामने लिखा होगा एडिट, आपको एडिट पे टैप करना है, सिलेक्ट पिक्चर पे टैप करना है, गैलरी को ओपन करना है और जो भी पिक्चर आपको अप्लाई करना है वॉच फेस पे आपको उस पिक्चर को सिलेक्ट करना है। मान लो मुझे ये पिक्चर अप्लाई करनी है तो मैं इस पर टैप करूंगा। आप अपने हिसाब से इसे जूम इन जूम आउट कर सकते हो। फिर आपको करना है टिक पे टैप। टाइम जो है आपको ऊपर में शो करना है कि नीचे में, तो आपको यहाँ पे मिलेगा ऑप्शन टाइम पोजीशन का। आपको कहाँ पे करना है, मैं चाहता हूँ नीचे तो बिलो करूंगा, डन करूंगा, टाइम नीचे शो होगा। इसके अलावा टाइम के ऊपर आपको क्या शो करना है और टाइम के नीचे आपको क्या शो करना है, तो आपको यहाँ पे मिलेंगे ऑप्शंस। तो आप डेट, स्लीप, हार्ट रेट और स्टेप्स को शो कर सकते हो। मैं चाहता हूँ टाइम के ऊपर डेट शो करे और टाइम के नीचे स्टेप शो करे। तो इस तरीके से आप जो डेटा है उसे भी शो कर सकते हो और जो भी लिखा हुआ है टेक्स्ट उसका कलर आपको कौन सा रखना है आप उस कलर को भी चूज कर सकते हो। उसके बाद आपको करना है सेव पे टैप। तो इस तरीके से आप अपनी किसी भी फोटो को सेट कर सकते हो वॉच फेस पे। इसके बाद आगे है नोटिफिकेशन का ऑप्शन। तो अगर आपको कॉल और किसी भी ऐप्स की नोटिफिकेशन को देखना हुआ अपनी वॉच में तो आपको इसे ओपन करना है। फोन के लिए आपको इसे अलाउ करना है, परमिशंस को अलाउ कीजिए। इसके बाद मैसेज, इसे भी अलाउ कीजिए। और कौन कौन से ऐप्स की नोटिफिकेशन आपको देखनी है अपनी वॉच में, आपको उन ऐप्स को इनेबल करना है। जैसे मैं चाहता हूँ व्हाट्सएप, इनेबल कीजिए। इसके बाद दा फीड जो है उसे आपको ऑन करना है, अलाउ कीजिए, बैक जाइए। इसके अलावा इंस्टाग्राम, तो जो भी ऐप्स आप यूज करते हो आपको इन्हें ऑन करना है। अगर आप चाहते हो सभी ऐप्स की नोटिफिकेशन शो करे आपकी वॉच में तो आपको अदर्स करना है। अगर आप अदर्स करोगे तो जितने भी ऐप्स आपके होंगे आपके फोन में उन सभी ऐप्स से आपको मिलेगी नोटिफिकेशन आपकी वॉच में। लेकिन अगर आप अदर्स करोगे तो आपके वॉच में बैटरी ज्यादा यूज होगी, इसलिए अदर्स मत करिए, जो काम के हैं आपको उन्हीं को करना है। दोस्तों अब देखते हैं अगर आपको कोई भी कॉल आता है तो किस तरीके से शो करेगा आपकी वॉच पे। तो मान लो कॉल आता है तो आपको यहाँ पे रिंग भी बजेगी और वाइब्रेट भी करेगी वॉच। आप देख पा रहे हो दोनों जगह पर रिंग हो रही है। आपको कॉन्टैक्ट का नाम, नंबर शो करेगा। कट करने का ऑप्शन है, पिक करने का ऑप्शन है और वॉल्यूम आप यहाँ से एडजस्ट नहीं कर सकते। आपको शो तो कर रहा है लेकिन इसका कोई काम नहीं है। जब आप आंसर करोगे तब आप यहाँ से वॉल्यूम को एडजस्ट कर सकते हो इस तरीके से, और आप इस तरीके से उसे कट भी कर सकते हो। ये तो हमने देख लिया है पहले ही। लेकिन एक चीज़ जो आप नोटिस करोगे कि मेरा जो फ़ोन है, अब मैं इसे साइलेंट पे करूंगा, तो मैंने अब इसे साइलेंट पे किया, ठीक है। तो इसका मतलब है कि फ़ोन में रिंग भी नहीं बजेगी लेकिन वॉच में रिंग बजेगी। तो ये एक इशू है, कई सारे वॉचेस में ऐसा होता है कि आप अगर अपने फ़ोन को साइलेंट पे भी रखते हो फिर भी वॉच में रिंग बजती ही है। तो आप देखोगे अब फ़ोन में रिंग नहीं बजेगी क्योंकि फ़ोन को मैंने कर दिया है साइलेंट पे, लेकिन अब इस पे रिंग हो रही है और इस रिंग को आप म्यूट नहीं कर सकते। आप देख पा रहे हो, म्यूट नहीं कर सकते, यहाँ से भी म्यूट नहीं कर सकते और यहाँ से भी म्यूट नहीं कर सकते। तो ये एक इशू है। हालांकि इसका एक तरीका है, तो आप इसे कट करिए। आपको क्या करना है, आपको जाना है फोन में ब्लूटूथ की सेटिंग्स में, लॉन्ग टैप कीजिए। जो स्मार्ट वॉच है उसके सामने गियर का आइकन होगा, या डायरेक्ट आप इस पे टैप कीजिए स्मार्ट वॉच के नाम पे, तो ये अनपेयर हो जाएगी वॉच, ठीक है। इसके बाद आपको कॉल का रिमाइंडर आपको आएगा वॉच में। तो मान लो अगर कोई कॉल आता है तो आप देखोगे इस तरीके से आपको उसकी नोटिफिकेशन मिलेगी। हालांकि आप यहां से कॉल को पिक नहीं कर सकते, केवल कट कर सकते हो और इसे म्यूट कर सकते हो। म्यूट मतलब इस रिमाइंडर को यहां से हटाना। उसके बाद क्या करना है आपको, इसके बाद आपको क्या करना है, आपको कॉल को पिक करना है फोन से ही, और जो बी लिखा हुआ है ब्लूटूथ का आइकन है ना कॉलिंग स्क्रीन पे, आपको उस पर टैप करना है। जो स्मार्ट वॉच है आपको वापस उस पर टैप करना है। अब जो कॉल है वॉच में स्विच हो चुका है। इस तरीके से मतलब रिंग नहीं होगी और आप अपने वॉच पे कॉल को रिसीव कर पाओगे। बस यही एक तरीका है बिना रिंगिंग किए अपने कॉल को एक्सेप्ट करने का। दोस्तों अब देखते हैं अगर आपको कोई भी एसएमएस आता है तो किस तरीके से शो करेगा आपकी वॉच पे। एसएमएस आ चुका है, लेकिन आपने नोटिस किया होगा वाइब्रेट तो हुई वॉच लेकिन डिस्प्ले इसका ऑन हुआ नहीं। आपको मैन्युअली करना पड़ेगा डिस्प्ले को ऑन। और ये रहा वो मैसेज। हालांकि इसमें हिंदी फ़ॉन्ट सपोर्ट करते लेकिन इमोजी सपोर्ट नहीं करते। और यहाँ पे 5 से 6 लाइन यहाँ पे शो करती है मैसेज में, आप देख सकते हो। अगर आपने इसे देखना मिस कर दिया तो आपको स्वाइप अप करना है और ये है आपके मैसेज। आपको जिसे रीड करना है उस पर टैप कीजिए और आप इस तरीके से उसे रीड कर सकते हो। आपको अगर एक एक को क्लियर करना हुआ तो आप एक एक को क्लियर नहीं कर सकते, आपको सभी को करना पड़ेगा। तो ये रहा क्लियर ऑल का ऑप्शन, आप एक साथ सभी को यहाँ से क्लियर कर सकते हो। दोस्तों अब देखते हैं कि अगर आपको कोई भी व्हाट्सएप मैसेज आता है तो किस तरीके से शो करेगा।
तो मैसेज आ चुका है लेकिन डिस्प्ले इसका ऑन हुआ नहीं है फिर से, तो आपको इसे ऑन करना पड़ेगा। हालांकि वाइब्रेट तो होती है वॉच। ये है वो मैसेज जो आपने व्हाट्सएप में रिसीव किया है। व्हाट्सएप का आइकन, कॉन्टैक्ट का नाम और नीचे आपको शो करेगा टाइम। इस तरीके से आप चेक कर सकते हो। और आप एक साथ यहाँ पे जो लेटेस्ट 5 मैसेज है उन्हें रीड कर सकते हो इस तरीके से। फिर है अलार्म्स का ऑप्शन, तो आप एक साथ यहाँ पे 3 अलार्म्स को ऐड कर सकते हो। जो भी आप अलार्म ऐड करोगे आपको वॉच में भी शो करेंगे और आप वॉच से भी उसे ऑन ऑफ कर सकते हो। और जब भी अलार्म का टाइम आएगा आपको उसका रिमाइंडर मिलेगा वाइब्रेशन के साथ आपकी वॉच में। तो आपको टैप करना है, टाइम सेट करना है, आवर और मिनट। इसके बाद आपको डे सिलेक्ट करना है, कौन से दिन को आपको ये अलार्म सेट करना है। फिर आपको करना है सेव। इस तरीके से आप 3 मैक्सिमम अलार्म सेट कर सकते हो। और अगर आपको इसे चेंज करना हुआ तो वापस टैप कीजिए और आप इस तरीके से उसे वापस चेंज कर सकते हो अपने हिसाब से। फिर है शटर का ऑप्शन, तो अगर आपको अपने फोन के कैमरा को कंट्रोल करना हुआ अपनी वॉच से तो आप इसे टैप कीजिए। वाइल यूजिंग the app आपकी वॉच में कैमरा शटर ओपन होगा। आप देख पा रहे हो, आपको टैप करना है और फोटो कैप्चर हो जाएगी 3 सेकंड के टाइम आउट के बाद। आप फ्लैश को यहाँ से ऑन ऑफ कर सकते हो, कैमरा को यहाँ से रोटेट कर सकते हो। इसके अलावा अगर आप अपनी वॉच को शेक भी करोगे फिर भी फोटो कैप्चर हो जाती है, आप देख सकते हो। तो टैप करने से या शेक करने से आप फोटो को कैप्चर कर सकते हो। फिर है फेवरेट कॉन्टैक्ट्स, जैसे कि आपको पता होगा ये है ब्लूटूथ कॉलिंग वॉच, तो आप यहाँ से कॉल कर सकते हो। तो अपनी वॉच में आप किसी भी 8 कॉन्टैक्ट्स को सेव करके रख सकते हो। तो आपको फेवरेट कॉन्टैक्ट्स पे टैप करना है, ऐड पे टैप करना है। आपको जो भी कॉन्टैक्ट्स सेव करने हैं आपको उस नंबर पे टैप करना है। आप एक साथ यहाँ पे मैक्सिमम 8 कॉन्टैक्ट्स को सिलेक्ट कर सकते हो। तो हम करेंगे यहाँ पे 8 कॉन्टैक्ट्स को सिलेक्ट। तो मैंने 8 कॉन्टैक्ट्स को सिलेक्ट कर लिया है। इसके बाद आपको करना है डन पे टैप। तो जो भी कॉन्टैक्ट्स आपने सेव किए हैं यहाँ पे शो करेंगे। आप इन्हें ऊपर नीचे भी कर सकते हो। 3 बार पे टैप कीजिए, लॉन्ग टैप कीजिए और फिर ड्रैग करके आप इन्हें ऊपर नीचे कर सकते हो इस तरीके से। और अगर आपको किसी को रिप्लेस करना हुआ तो उस कॉन्टैक्ट पे टैप कीजिए और उसके प्लेस पे आपको कौन सा ऐड करना है आप फिर उसके प्लेस पे किसी दूसरे कॉन्टैक्ट को ऐड कर सकते हो टैप करके। तो कॉन्टैक्ट्स को ऐड करने के बाद आपको डन करना है, लेकिन इसमें आपको कोई भी नंबर ऐसा ऐड नहीं करना है जिसमें स्टार और हैश हो। अगर आप ऐसा कोई नंबर ऐड करोगे तो कॉन्टैक्ट्स आपके सिंक नहीं होंगे। तो हम करेंगे डन, तो सभी कॉन्टैक्ट्स 1 बाय 1 सिंक हो जाएंगे आपकी वॉच में।
तो इन कॉन्टैक्ट्स को कॉल करने के लिए आपको नंबर को डायल नहीं करना पड़ेगा, आप डायरेक्ट फोन बुक में जाकर उस कॉन्टैक्ट पे टैप करके उन्हें कॉल कर सकते हो। कॉन्टैक्ट जो है स्टोर हो चुके हैं। बैक जाइए। फिर है अदर्स का ऑप्शन। तो पहला है फाइंड डिवाइस। इसके जरिए आप अपनी स्मार्ट वॉच को ढूंढ सकते हो। अगर आपने कहीं पे पास में रखी है लेकिन आपको मिल नहीं रही है तो टैप करोगे तो आपकी वॉच 3 बार वाइब्रेट करेगी और थोड़ा साउंड प्ले होगा और इसका डिस्प्ले ऑन हो जाएगा, आप देखोगे। फिर है टाइम फॉर्मेट। आप दो फॉर्मेट में टाइम को शो कर सकते हो अपनी वॉच में। एक होता है 12 आवर और एक होता है 24 आवर। आपको जो फॉर्मेट चूज करना है उस पर टैप करिए, डन कीजिए। यूनिट आपको मैट्रिक रखना है। फिर है DND का ऑप्शन, मतलब कि do not disturb mode. अगर आप इसे ऑन करोगे तो आपकी वॉच में कोई भी नोटिफिकेशन नहीं आएंगे और वाइब्रेशन नहीं होगा, साउंड भी प्ले नहीं होगा। और आप यहाँ पे टाइम सेट कर सकते हो कि कब से लेकर कब तक आपको इस फीचर का यूज करना है, उसी टाइम के दौरान ये फीचर काम करेगा। फिर है रिमाइंडर्स टू मूव। तो अगर आप इसे ऑन करोगे तो ये जो फीचर है सुबह के 10 से लेकर रात के 10 बजे तक काम करता है। इसका मतलब क्या होता है, अगर आप 1 घंटे के लिए बिना किसी एक्टिविटी के ऐसे ही बैठे हुए हो आइडली, तो आपको आएगा अलर्ट कि अब आपको चलना चाहिए, उठना चाहिए। तो अगर आप ऐसा चाहते हो तो आपको इसे ऑन करना है। फिर है कंटिन्यूअस हार्ट रेट डिटेक्शन। तो आपकी वॉच में आप जो ऑटोमेटिक हार्ट रेट मेजरमेंट है उसे ऑन कर सकते हो। तो आपको ये अभी फिलहाल ऑफ है, लेकिन अगर आप चाहते हो ऑटोमेटिक मेजर हो तो आप टाइम सेट कर सकते हो 5, 10, 20 या 30। मैं चाहता हूं हर आधे घंटे के बाद ऑटोमेटिक हार्ट रेट मेजर हो तो आप कर सकते हो 30 मिनट, मतलब कि हर आधे घंटे में हार्ट रेट मेजर होगा अपने आप। लेकिन इससे बैटरी ज्यादा यूज होती है, इसलिए आप इसे ऑफ ही रखिए। फिर आप जब चाहे तब अपनी वॉच में से जो हार्ट रेट है उसे मेजर कर सकते हो बिना किसी प्रॉब्लम के। फिर है कंट्रोल फोन म्यूजिक। तो अगर आप इसे ऑन करोगे तो आप वॉच के जरिए फोन में जो म्यूजिक है उसे आप कंट्रोल कर सकते हो। लैंग्वेज आपको इंग्लिश रखनी है। ऑटोलॉक मतलब कि कितने सेकंड के लिए डिस्प्ले को आपको ऑन रखना है। यहाँ पे ऑप्शन है 5, 10, 15, 20। अगर मैं करूंगा 15 मतलब कि डिस्प्ले 15 सेकंड के लिए ऑन रहेगा, 15 सेकंड के बाद ऑफ हो जाएगा। फिर है रिसेट। तो आप यहाँ से अपनी वॉच का डेटा को रिसेट कर सकते हो, सभी जो डेटा होगा आपके वॉच में से वो क्लियर हो जाएगा। फिर है क्विक व्यू। अब इसका मतलब क्या होता है, मान लो आपकी वॉच का डिस्प्ले ऑफ है और ऐसे में अगर आप अपनी वॉच को ऊपर उठाओगे डिस्प्ले इसका ऑन होगा। इसे कहते हैं क्विक व्यू, मतलब रेस्ट टू वेक का फीचर। आप इसे टाइम के हिसाब से भी यूज कर सकते हो। आपको जो वैलिड पीरियड है उसमें आपको टाइम सेट करना है, जो टाइम आप सेट करोगे उसी टाइम के दौरान ये फीचर काम करेगा। फिर है ड्रिंक वाटर रिमाइंडर। तो आप पानी पीने का रिमाइंडर भी सेट कर सकते हो, आपको इसे ऑन करना है। स्टार्ट टाइम, सुबह में कितने बजे से ये रिमाइंडर स्टार्ट होना चाहिए, तो मैं करूंगा 9 बजे।
इसके अलावा फ्रीक्वेंसी ऑफ ड्रिंक वाटर, कितनी बार आपको पानी पीना है दिन में, तो आप यहाँ पे टाइम सेट कर सकते हो। मान लो मैं चाहता हूँ 10 बार। और हर कितने घंटे के बाद आप पानी पीना चाहते हो, तो मैं चाहता हूँ हर 2 घंटे के बाद। तो इस तरीके से मैंने यहाँ पे सेट किया है ड्रिंक वाटर रिमाइंडर, तो हर 2 घंटे के बाद मुझे पानी पीने का रिमाइंडर आएगा। फिर है वेदर इंफॉर्मेशन, तो अगर आपको वेदर इंफॉर्मेशन देखना हुआ अपनी वॉच में तो आपको इसे ऑन करना है। आज का और अगले 6 दिन का वेदर इंफॉर्मेशन आपको शो करेगा वॉच में। टेम्परेचर सिस्टम आपको सेल्सियस रखना है और सिटी आपको सर्च करनी है अपनी। यहाँ पे आपको टाइप करना है आपकी जो भी सिटी होगी, जैसे कि मुंबई है तो मुंबई पे टैप कीजिए तो मुंबई का जो वेदर होगा आपको शो करेगा आपकी वॉच में। और फिर है फीमेल लोगों के लिए फिजियोलॉजिकल साइकिल रिमाइंडर, तो आपको इसे ऑन करना है। इसके बाद आपका साइकिल डे नॉर्मली कितने दिन का होता है वो दिन आपको यहाँ पे सिलेक्ट करने हैं। पीरियड का जो पेन होता है आपको कितने दिन रहता है, आपको वो दिन यहाँ पे चूज करना है। इसके बाद लास्ट टाइम आपको कब आया था पीरियड, जो डेट है उसे आपको सेट करनी है। रिमाइंडर मोड आपको करना है मेंस्ट्रुअल रिमाइंडर, अगर आप पीरियड को ट्रैक करना चाहते हो तो। इसके बाद जो आपका कैलेंडर है इस तरीके से आप देख सकते हो कि जो पीरियड है कब आया था, नेक्स्ट टाइम कब आने वाला है। अलग अलग मंथ को आप यहाँ से चेंज कर सकते हो इस तरीके से। अब बात करते हैं प्रोफाइल सेटिंग की, तो आपको जाना है प्रोफाइल टैब पे। प्रोफाइल पे टैप कीजिए, आप यहाँ से अपना जेंडर, बर्थडे, हाइट, वेट और स्टेप लेंथ जब चाहे तब चेंज कर सकते हो बड़ी आसानी से। फिर है गोल का ऑप्शन, तो आप रोजाना कितने स्टेप चलना चाहते हो, डेली गोल आपका कितना है आप यहाँ पे सेट कर सकते हो। फिर यहाँ पे बैकग्राउंड ऑपरेशन प्रोटेक्शन में आपको दो चीजें करनी है। सबसे पहले आपको इसे लॉक करना है, लॉक this app. Lock का आइकन होगा, मतलब कि जो ऐप होगा बैकग्राउंड से रिमूव नहीं होगा, हमेशा बैकग्राउंड में अच्छे से वर्क करेगा ताकि आपकी वॉच ऐप के साथ डिस्कनेक्ट ना हो। इसके अलावा आपको इस ऐप पे लॉन्ग टैप करना है, ऐप इन्फो में जाना है, बैटरी में जाइए और आपको इसे करना है पहले पे सेट अनरेस्ट्रिक्टेड, ताकि कोई भी रेस्ट्रिक्शन ना हो इस ऐप के लिए। फिर है गूगल फिट का ऑप्शन, तो अगर आप गूगल फिट में इस ऐप के डेटा को सिंक करना चाहते हो तो आपको इसे कनेक्ट करना है। जो भी डेटा होगा आपका इस ऐप में, जैसे कि आपके स्टेप्स, एनर्जी, किलो कैलोरी में और इसके अलावा डिस्टेंस, जो सभी डेटा है वो सिंक हो जाएगा इस ऐप में। तो मान लो आपने अगर इस ऐप को डिलीट भी कर दिया फिर भी आपका जो डेटा होगा सिंक रहेगा गूगल फिट ऐप में। अब बात करते हैं होम पेज की।
तो ये है होम पेज। सबसे पहला है स्टेप्स, तो आप टैप करोगे तो ये है आज का डेटा, आज आप कितने स्टेप्स चले हो, कितना डिस्टेंस आपने कवर किया है, कितनी एनर्जी किलो कैलोरी आपने बर्न की है और कितने मिनट आपने एक्टिविटी की है, यहाँ पे शो करता है। स्लाइडर पे स्लाइड करके आप चेक कर सकते हो कि हर घंटे के हिसाब से आपने कैसे स्टेप लिए हैं, आप यहाँ पे देख सकते हो इस तरीके से। और ये है डे वाइज, ये है वीक वाइज और ये है मंथ वाइज। इसके अलावा अगर आपको किसी भी दिन का रिकॉर्ड चेक करना हुआ तो आपको इस पे टैप करना है और आप किसी भी दिन पे टैप करके उस दिन का रिकॉर्ड चेक कर सकते हो इस तरीके से। फिर है स्लीप डेटा, तो इस पे टैप करोगे तो आप टोटल कितना टाइम सोए थे, कितने बजे आपको नींद लगी थी, आप कितने बजे जागे थे। इसके अलावा ग्राफ पे स्लाइड करके ये स्लीप कौन सी थी, कितने टाइम के लिए थी, ऊपर में यहाँ पे शो करता है, आप देख सकते हो। तो आपकी डीप स्लीप, लाइट स्लीप और rapid eye movement awake time कितना है यहाँ पे शो करता है। रैपिड आई मूवमेंट का मतलब होता है कि रेम, जब आप सोते हो, सपने देखते हो, सब कॉन्शियस माइंड में होते हो, तब आपकी आंखें मूव करती है यहां से वहां, उसे कहते हैं रेम। ये टाइम भी रिकॉर्ड होता है और आपका स्लीप क्वालिटी स्कोर यहाँ पे शो करता है। और ये है डे वाइज, वीक वाइज और मंथ वाइज। अगर आपको किसी भी दिन पे जंप करके उस दिन का रिकॉर्ड चेक करना हुआ तो इस पे टैप कीजिए और आप उस दिन पे टैप करके उस दिन का रिकॉर्ड चेक कर सकते हो इस तरीके से। फिर है हार्ट रेट, तो अगर आपने अपनी वॉच में हार्ट रेट को मेजर किया होगा तो यहाँ पे शो करेगा। लास्ट टाइम कितना आया था, आपने कितनी तारीख को कितने बजे मेजर किया था, यहाँ पे शो करता है। टैप करिए और लास्ट 7 टाइम जो भी आपने मेजर किए थे उसकी रीडिंग यहाँ पे शो करती है। अगर आप इस पे टैप करोगे तो आपने अब तक जितने भी मेजर किए हार्ट रेट यहाँ पे शो करता है। कौन सी तारीख को कितने बजे आपने मेजर किया था, कितना रिजल्ट आया था, यहाँ पे शो करता है। इसके बाद है SpO2 blood oxygen, last time आपने कब मेजर किया था, कितना आया था रिजल्ट, यहाँ पे शो करता है। टैप कीजिए, लास्ट 7 टाइम जो भी आपने मेजर किया था उसका रिकॉर्ड यहाँ पे शो करता है। और अगर आपको सभी को चेक करना हुआ तो इस पर टैप कीजिए, पहले से लेकर अब तक आपने जितने भी बार मेजर किया SpO2 यहाँ पे शो करेगा। आपने कब मेजर किया था, कितने बजे और कितना आया था रिजल्ट यहाँ पे शो करता है। इसके बाद है आउटडोर रनिंग, तो अगर आपको GPS के साथ रनिंग करना हुआ तो आपको मिलेगा आउटडोर रनिंग का ऑप्शन, मतलब आप लाइव रूट के साथ रनिंग कर सकते हो, लेकिन उसके लिए आपको अपने फोन को साथ में लेकर रन करना पड़ेगा। तो आपको इस पर टैप करना है, टर्न ऑन करना है, अलाउ ऑल the time कीजिए, बैक आइए, स्टार्ट कीजिए। आपने कितना डिस्टेंस कवर किया है, कितना टाइम हुआ है, किलो कैलोरी एनर्जी कितनी बर्न हुई है, पेस कितना है। पेस का मतलब अगर आप 1 किलोमीटर डिस्टेंस कवर करोगे तो कितना मिनट लगेगा और आपके स्टेप्स कितने हुए हैं। इसके अलावा आप मैप पे टैप करके आपका जो लाइव रूट है, आप कौन से रूट पे रन कर रहे हो यहाँ पे शो करता है। नॉर्मल पे टैप कीजिए, अगर आपको इसे स्टॉप करना हुआ तो लॉन्ग टैप कीजिए और आप इसे स्टॉप कर सकते हो इस तरीके से, और जो भी आपका रूट होगा यहाँ पे शो करेगा, आप देख सकते हो इस तरीके से। और अगर आपने अपनी वॉच में कोई भी वर्कआउट किया होगा तो आपको यहाँ पे मिलेगा, लास्ट टाइम आपने जो भी किया था यहाँ पे शो करता है। और आपको सबको देखना हुआ आपने जितने भी वर्कआउट किए आपकी वॉच में से, तो आपको मिलेगा यहाँ पे लुक मोर ट्रेनिंग डेटा पे आपको टैप करना है यहाँ पे, और सभी आपको मिल जाएंगे यहाँ पे वर्कआउट। आपको जिसके बारे में जानकारी चाहिए उस पर टैप कीजिए। आपका ये है हार्ट रेट, तो ये कौन सा वर्कआउट है, आपने कितने बजे किया था, आपका मिनिमम और मैक्सिमम जो हार्ट रेट है कैसे था, मिनट के हिसाब से, टाइम के हिसाब से, कितने टाइम के लिए आपने किया था वर्कआउट, स्टेप्स आप कितने चले थे, कितना डिस्टेंस आपने कवर किया था, किलो कैलोरी एनर्जी कितनी बर्न हुई थी, स्पीड कितनी थी, पेस कितना था, एवरेज हार्ट रेट आपका कितना था, और आपका जो हार्ट रेट है वो कौन से जोन में कितने टाइम के लिए था, यहाँ पे शो करता है। दोस्तों ये थे वो फीचर्स और सेटिंग्स जो आपको मिल जाते हैं इस ऐप में। अब हम देखेंगे आपको इस वॉच में कौन कौन से फीचर्स और सेटिंग्स मिल जाते हैं। दोस्तों वॉच में आपको मिलती है दो बटन्स, ऊपर में और नीचे है। ऊपर की जो बटन है उसके है तीन काम। अगर मान लो आपको डिस्प्ले को ऑन ऑफ करना है तो आपको इस पर प्रेस करना है, आप इससे डिस्प्ले को ऑन ऑफ कर सकते हो इस तरीके से। अगर आप किसी भी मेनू में एंटर करते हो और वहां से अगर आपको डायरेक्ट आना है होम पेज पे तो आपको प्रेस करना है, आप डायरेक्टली होम पेज पे आ जाओगे इस तरीके से। और अगर आप इस पे लॉन्ग टैप करोगे तो आप अपनी वॉच को स्विच ऑफ कर सकते हो, आप देख सकते हो। और अगर आपको किसी भी मेनू से स्टेप बाय स्टेप बैक आना हुआ, जैसे कि मान लो आप किसी मेनू में जाते हो और वहां से अगर आपको बैक आना हुआ तो आपको स्वाइप राइट करना है इस तरीके से, इस तरीके से आप बैक कर सकते हो। और जैसे आप होम पेज पे लॉन्ग टैप करोगे तो आप जो वॉच फेस है उन्हें चेंज कर सकते हो। आपको लॉन्ग टैप करना है, फिर स्वाइप करना है, इस तरीके से आपको जो सेट करना है उस वॉच फेस को आप सेट कर सकते हो। टैप कीजिए और वॉच फेस जो होगा सेट हो जाएगा। फिर जैसे आप होम पेज पे स्वाइप डाउन करोगे तो आपको मिलेगा control centre, battery level, date और डे शो करता है और अभी फिलहाल कितना वेदर है। सबसे पहला जो ऑप्शन है वो है फाइंड my phone का। तो अगर आपको अपने फोन को ढूंढना हुआ, आपने मान लो अपने फोन को कहीं पर रख दिया है, आपको मिल नहीं रहा है, तो आप इसका यूज करके अपने फोन में रिंग कर सकते हो। आपका फोन अगर साइलेंट पे भी होगा फिर भी रिंग बजेगी। जैसे आप इस पर टैप करोगे, वापस आपको टैप करना है, जो रिंग बज रही है वो बज रही है वॉच में, लेकिन अगर आप चाहते हो जो रिंग है फोन में बजे और फोन में ही बजनी चाहिए तो आपको क्या करना है, जाना है ब्लूटूथ की सेटिंग्स में, लॉन्ग टैप कीजिए और गियर के आइकन पे टैप कीजिए। जो ये वॉच है उसके सामने गियर का आइकन होगा उस पर टैप कीजिए और जो ऑडियो है उसे आपको डिसेबल करना है। उसके बाद रिंग आपके फोन में बजेगी, आप देख सकते हो।
इसे स्टॉप करने के लिए आपको इस नोटिफिकेशन पे टैप करना है और ये स्टॉप हो जाएगा। बैक कीजिए। अगला ऑप्शन है थिएटर मोड का, तो अगर आप इसे ऑन करोगे तो वाइब्रेशन ऑफ हो जाएगा और ब्राइटनेस जो होगी डिस्प्ले में वो सबसे कम हो जाएगी। तो आप देख पा रहे हो ब्राइटनेस लोएस्ट हो चुकी है और वाइब्रेशन ऑफ हो चुका है। आपको इसे ऑफ करना हुआ, पहले की तरह करना हुआ तो टैप कीजिए, पहले की तरह हो जाएगा। फिर ये टॉर्च, तो आप यहाँ पे टैप करके टॉर्च को ऑन ऑफ कर सकते हो। बैक आइए। फिर आगे है वाइब्रेशन मोड, तो अगर आपको वाइब्रेशन को ऑन ऑफ करना हुआ तो टैप कीजिए। अब यहाँ पे वाइब्रेशन ऑफ है, वाइब्रेशन नहीं होगा। अगर आप इसे ऑन रखोगे तो वाइब्रेशन होगा सभी अलर्ट और रिमाइंडर के लिए। फिर है ब्राइटनेस का ऑप्शन, तो आप यहाँ पे स्लाइड करके ब्राइटनेस एडजस्ट कर सकते हो इस तरीके से। और लास्ट में है सेटिंग्स का ऑप्शन, तो टैप कीजिए। सबसे पहला है स्टॉप वॉच, तो टैप कीजिए, स्टार्ट कीजिए। आप यहाँ पे स्टॉप वॉच का यूज कर सकते हो, लैप भी यहाँ पे दे सकते हो, एक साथ 8 लैप्स। स्टॉप कीजिए, रिसेट कीजिए, बैक आइए। फिर है अलार्म का ऑप्शन, तो जो भी अलार्म्स आपने ऐड किए आपके ऐप में वो यहाँ पे आपको शो करेंगे। आप यहाँ से उसे ऑन ऑफ कर सकते हो। हालांकि आप यहाँ से उसे ऐड और एडिट नहीं कर सकते, लेकिन कौन से टाइम पे, कौन से दिन पे और इसे ऑन ऑफ करना हुआ तो आप यहाँ पे कर सकते हो। फिर है टाइमर, तो आप यहाँ पे टाइमर का यूज कर सकते हो। मैक्सिमम आप 3 घंटे तक का जो टाइमर है उसे सेट कर सकते हो इस तरीके से। फिर है मेनू व्यू, तो आप दो तरीके से मेनू को व्यू कर सकते हो। एक तो लिस्ट व्यू, मतलब कि जो मेन मेनू है आपको इस तरीके से शो करेगा, ये है लिस्ट व्यू। अगर आपको इसे ग्रिड में करना है तो हम करेंगे अब इसे ग्रिड में, तो ग्रिड में आपको ऐसे शो करेगा, आप देख सकते हो। और आपको जिसे ओपन करना है आपको सबसे पहले उससे नीचे लाना पड़ेगा। जैसे कि मान लो मुझे सेटिंग्स को ओपन करना है तो मैं इसे नीचे लाऊंगा और फिर बीच में आपको टैप करना है और बाद में ये ओपन होगा। फिर आगे है ब्राइटनेस, तो आप यहाँ से भी एडजस्ट कर सकते हो। वाइब्रेशन को आप यहाँ से भी वन टैप में ऑन ऑफ कर सकते हो और थिएटर मोड को भी आप यहाँ से ऑन ऑफ कर सकते हो। फिर आगे है रिसेट करने का ऑप्शन, स्विच ऑफ करने का ऑप्शन और अबाउट में आप जो वॉच का मॉडल है, मैक एड्रेस है, उसे आप यहाँ पे चेक कर सकते हो। और ऐप में आप इसे स्कैन करके इस ऐप को डाउनलोड कर सकते हो। हालांकि हमने पहले ही डाउनलोड कर लिया है तो इस QR code का अब कोई काम नहीं है। फिर जैसे आप स्वाइप लेफ्ट करोगे तो आपको मिलेगा सबसे पहले एक्टिविटी पेज, ये है आज का डेटा। टैप कीजिए तो ये है आज के स्टेप्स, आप कितने स्टेप्स चले हो, कितनी किलो कैलोरी एनर्जी आपने बर्न की है, कितना डिस्टेंस आपने कवर किया है, लास्ट 24 our में आपके स्टेप्स कैसे हैं और लास्ट 7 डे का आपका रिकॉर्ड कैसा है, आप यहाँ पे चेक कर सकते हो। इसके बाद स्लीप डेटा, तो टोटल आपकी स्लीप कितनी थी, लाइट स्लीप कितनी थी, डीप स्लीप कितनी थी, आप यहाँ पे चेक कर सकते हो। ग्राफ वाइज कितने बजे आप सोए थे, कितने बजे आप जागे।
और लास्ट 7 डे का आपका रिकॉर्ड कैसा था आप यहाँ पे चेक कर सकते हो। फिर इसके बाद है एक्टिविटी, जो आपने लास्ट टाइम एक्टिविटी की थी आप यहाँ पे चेक कर सकते हो और यही से आप जो वर्कआउट है उसे भी स्टार्ट कर सकते हो। वर्कआउट की बात करेंगे तो आप वर्कआउट को डायरेक्टली स्टार्ट कर सकते हो इस नीचे वाले बटन के जरिए। तो आपको इस पे प्रेस करना है, आप डायरेक्टली वर्कआउट को ओपन कर सकते हो। आप यहाँ पे देख सकते हो इस तरीके से। तो इसमें है walking, running, cycling, skipping, badminton, basketball, football, climbing, tennis, rugby, golf, yoga, workout, dancing, baseball, elliptical, indoor cycling, free training, rowing machine, cricket, kabaddi. इसके अलावा अगर आपको ऐड करना हुआ तो आप ऐड भी कर सकते हो। प्लस के साइन पे टैप कीजिए। मान लो आपको करना है आउटडोर एक्टिविटी में से किसी को, तो आउटडोर एक्टिविटी पे टैप कीजिए और आपको इनमें से जिसे ऐड करना है उस पर टैप कीजिए। मैं चाहता हूँ रोलर स्केटिंग, प्लस के साइन पे टैप कीजिए, ट्रेल रनिंग टैप कीजिए, ऑन फुट टैप कीजिए। इस तरीके से आप जो स्पोर्ट्स है उन्हें ऐड कर सकते हो और जो भी आप ऐड करोगे आपको फिर यहाँ पे शो करेंगे, आप देख सकते हो। तो हमने जो भी ऐड किए हैं अब यहाँ पे आपको शो करेंगे, ऊपर में ही आप देख सकते हो। और आपको मान लो अगर किसी को स्टार्ट करना हुआ, मान लो मुझे वॉकिंग को स्टार्ट करना है तो टैप करूंगा, 3 सेकंड के टाइमर के बाद ये स्टार्ट हो जाएगा। आपने कितने स्टेप्स चले हैं, कितना डिस्टेंस कवर किया है, कितनी किलो कैलोरी एनर्जी बर्न की है, आपका हार्ट रेट कितना चल रहा है अभी, टाइम कितना हुआ है। स्वाइप करोगे तो आपका हार्ट रेट कितना चल रहा है, कौन से जोन में है। और अगर आप यहाँ पे स्वाइप करोगे राइट में तो आप यहाँ से इसे पॉज कर सकते हो, रिज्यूम कर सकते हो और इसे एंड भी कर सकते हो। अगर आप चाहते हो सेव हो तो आपको मिनिमम 1 मिनट के लिए करना है, तभी आपका जो रिकॉर्ड होगा सेव होगा आपके फोन में। फिर इसके बाद है हेल्थ डेटा, हार्ट रेट और SpO2 आप यहाँ से मेजर कर सकते हो। टैप कीजिए, आज का मैक्सिमम मिनिमम कितना था यहाँ पे शो करता है और जो भी रिजल्ट आएगा ऊपर में शो करेगा। स्वाइप अप कीजिए, लास्ट 24 our में आपने मेजर किया होगा तो उसका रिकॉर्ड यहाँ पे शो करता है और आज का एवरेज HR कितना है यहाँ पे शो करता है। फिर इसके बाद है SpO2, tap कीजिए, आज का मैक्सिमम मिनिमम शो करेगा, अभी कितना रिजल्ट आएगा ऊपर में शो करेगा। और स्वाइप अप कीजिए, लास्ट 7 टाइम आपने जितना भी मेजर किया है यहाँ पे शो करता है, आप देख सकते हो। और आज का एवरेज SpO2 कितना है यहाँ पे शो करता है। फिर इसके बाद है फोन, मतलब कॉलिंग करने का ऑप्शन आपको यहाँ पे मिलता है। तो जो भी कॉन्टैक्ट्स आपने ऐड किए हैं अपने ऐप में, 8 कॉन्टैक्ट्स को आप ऐड कर सकते हो, आपको कॉन्टैक्ट में शो करेंगे। तो ये है वो कॉन्टैक्ट और आपको जिसे भी कॉल करना है आपको उस कॉन्टैक्ट पे टैप करना है। तो मान लो मुझे करना है इस पे, तो मैं इस पे टैप करूंगा तो आप देखोगे वॉच में कॉल हो चुका है। तो यहाँ पे टाइमर, इसके अलावा इस कॉल को म्यूट करने का ऑप्शन है, इस कॉल को स्विच करने का ऑप्शन है, मतलब कि जो कॉल है अब आप सुन पा रहे हो यहाँ पे वॉच में, लेकिन अब कॉल जो है आप इसे स्विच कर सकते हो फोन में। तो अब जो कॉल है आप देख पा रहे हो Phone में हो रहा है, ठीक है।
Try again. Press 1.
वापस इसको स्विच करना है तो अब वॉच में आ चुका है और आप यहाँ से जो वॉल्यूम है उसे एडजस्ट कर सकते हो कॉलिंग के दौरान।
Hindi.
और आपको अगर इसे एंड करना हुआ तो एंड पे टैप कीजिए, जो कॉल होगा एंड हो जाएगा। और जो भी आप कॉल करोगे आपको मिलेंगे रिसेंट में यहाँ पे, और आपको अगर उसे वापस कॉल करना हुआ तो टैप कीजिए और वापस आप उसे कॉल कर सकते हो इस तरीके से। डायल पैड का ऑप्शन दिया गया है, तो अगर आप किसी भी कॉन्टैक्ट को सेव नहीं कर पाते तो आप उसे डायल करके उस नंबर को कॉल कर सकते हो। तो डायल पैड पे टैप कीजिए। मान लो मुझे कॉल करना है 1991 पे कॉल करूंगा।
Welcome to Jio. Gujarati માટે 1 દબાવો. हिंदी में जारी रखने के लिए।
इस तरीके से आप जो कॉलिंग के फीचर को यूज कर सकते हो। फिर इसके बाद है म्यूजिक प्लेयर, तो आपको यहाँ पे प्ले पे टैप करना है, म्यूजिक प्ले होगा। अगर नहीं हुआ म्यूजिक प्ले तो आपको क्या करना है, आपको अपने फोन में म्यूजिक प्लेयर को ओपन करना है, प्ले करना है सॉन्ग को, पोस्ट करिए, क्लोज करिए, फिर आपको प्ले करना है। आप यहाँ से वॉल्यूम को भी एडजस्ट कर सकते हो। अब जो सॉन्ग है प्ले हो रहा है फोन में, नेक्स्ट कर सकते हो, प्रीवियस। लेकिन अगर आपको लगता है कि मुझे जो म्यूजिक है अपनी वॉच में ही प्ले करना है तो आप वो भी कर सकते हो। उसके लिए आपको जाना पड़ेगा ब्लूटूथ की सेटिंग्स में, लॉन्ग टैप करिए और ये जो है इस पे गियर के आइकन पे टैप करना है और ऑडियो को आपको इनेबल करना है। इसके बाद म्यूजिक प्ले होगा वॉच में, आप देख पा रहे हो म्यूजिक प्ले हो रहा है वॉच में। अगर आपको अपने फोन में ही म्यूजिक को सुनना है तो फिर आपको इसे ऑफ करना पड़ेगा। म्यूजिक जो होगा फोन में ही प्ले होगा, हालांकि आप कंट्रोल कर पाओगे वॉच के जरिए। फिर इसके बाद है वेदर इंफॉर्मेशन, अभी फिलहाल कितना है, आज का मैक्सिमम मिनिमम कितना रहेगा और अगले 6 दिन का वेदर मैक्सिमम मिनिमम आपको यहाँ पे शो करता है, आप देख सकते हो। फिर इसके बाद है शटर, तो आप यहाँ पे टैप करके फोटो कैप्चर कर सकते हो अपने फोन से, लेकिन ऐसा होगा नहीं। उसके लिए आपको सबसे पहले उस ऐप को ओपन करना पड़ेगा। बैक करिए वापस, अब आप उसे ओपन कीजिए, कैमरा ओपन होगा। अब आप टैप करके फोटो कैप्चर कर सकते हो। ऐप को ओपन आपको रखना है। अगर मान लो आपने ऐप को ओपन नहीं रखा फिर भी आप कर सकते हो, तो आपको टैप करना है। जैसे आप टैप करोगे आपको मिलेगी एक नोटिफिकेशन, आपको उस पर टैप करना है नोटिफिकेशन पे और फिर कैमरा ओपन होगा। फिर आप टैप करके फोटो को कैप्चर कर सकते हो या शेक करके भी फोटो को कैप्चर कर सकते हो। फिर इसके बाद है AI voice, मतलब वॉइस असिस्टेंट, तो आप ओके गूगल या फिर जो सीरी है उसका यूज कर सकते हो। आपको टैप करना है, how is the weather today.
It's 36 and partly cloudy. Today, it'll be partly cloudy, with a high of 37 and a low of 28.
इसमें अच्छी बात यह है कि अगर आपका फोन लॉक भी होता है फिर भी आप अपने फोन में जो गूगल असिस्टेंट है उसका यूज कर सकते हो। टैप कीजिए, who won the UEFA Champion League.
Last Sunday, Real Madrid beat Liverpool 1-0.
फिर स्वाइप कीजिए, ये है ब्रीथ एक्सरसाइज, तो आप यहाँ पे स्टार्ट कीजिए। आपको 8 बार सांस लेनी है, मतलब जिस तरीके से सर्कल बड़ा हो रहा है छोटा हो रहा है उस तरीके से आपको सांस लेनी है छोड़नी है। इस तरीके से आप ब्रीथ वर्कआउट कर सकते हो। स्टॉप करने के लिए स्वाइप कीजिए और ये स्टॉप हो चुका है। अब बात करते हैं मेन मेनू की। तो जैसे आप स्वाइप राइट करोगे तो आपको मिलेगा मेन मेनू। सबसे पहले ही इसमें फोन जो हम देख चुके हैं, इसके बाद है स्लीप डेटा, ये भी हम देख चुके हैं, हार्ट रेट ये भी हम देख चुके हैं, स्टेप्स ये भी हम देख चुके हैं, ट्रेनिंग वर्कआउट ये भी हम देख चुके हैं, SPO2 ये भी हम देख चुके हैं, AI voice अभी हम देख चुके हैं, वेदर भी देख चुके हैं, शटर भी देख चुके हैं, प्लेयर भी देख चुके हैं, ब्रीथ भी देख चुके हैं। केवल यहाँ पे हमने देखा नहीं है वो है गेम। तो आपको गेम पे टैप करना है, आपको मिलेंगे 2 गेम्स, आप प्ले कर सकते हो इस तरीके से। यंग बर्ड और 2048 गेम है, दूसरा गेम 2048, और फिर लास्ट में है सेटिंग्स का ऑप्शन जो हम पहले ही देख चुके हैं। दोस्तों ये थे वो सेटिंग्स और फीचर्स जो आपको मिल जाते हैं इस वॉच में, और ये था fireboltt talk 2 smartwatch का फुल सेटअप गाइड। अगर आपको कोई भी सवाल हो तो आप हमें पूछ सकते हो। आप मुझे इंस्टाग्राम पे या फिर ट्विटर पे भी मैसेज कर सकते हो। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।